दोस्तों, आज हम सीखेंगे incoming call पर lock kaise लगाते हैं। अगर आप अपने मोबाइल में incoming call पर lock लगा देंगे तो कोई भी बंदा आपकी call को रिसीव नहीं कर पाएगा और आपके मोबाइल पर आने वाली incoming call का नंबर और नाम भी दिखाई नहीं देगा, हाइड भी हो जाएगा और आपकी call lock हो जाएगी। कोई भी बंदा इस तरह से आपकी call को रिसीव नहीं कर पाएगा। तो ये ट्रिक को यूज करने के लिए आपको सबसे पहले अपने मोबाइल की सेटिंग्स में आना है। यहाँ पर मैं आपको बता देता हूं, आपको अपने फोन में दो सेटिंग करना है। अभी यहां पर आप देखेंगे स्क्रीन पर lock लगा हुआ है और यहां पर आप देखेंगे नोटिफिकेशन पैनल ओपन हो रहा है। तो पहले आपको क्या करना है, lock screen पर नोटिफिकेशन बार को lock करना है। तो कैसे करेंगे वो मैं आपको बता देता हूं। आपको आना है अपने मोबाइल की सेटिंग्स में। इसके बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है, यहाँ पर नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार ये सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी lock screen, ये वाली सेटिंग को ओपन करना है। अब यहाँ पर आपको सेटिंग मिलेगी swipe down on lock screen to view notification drawer, ये सेटिंग ऑन है, बस ये सेटिंग को आपको ऑफ करना है। मेरा फ़ोन दोस्तों Realme का है तो ये वाली सेटिंग है, हो सकता है आपका फ़ोन कोई और कंपनी का हो तो आपके फ़ोन में अलग सेटिंग होगी। तो मैंने अलग-अलग फ़ोन में lock screen पर नोटिफिकेशन बार को lock kaise karte हैं वीडियो बना रखी है, उन सारी वीडियो का लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब यहाँ से बैक आते हैं, स्क्रीन को मैंने lock किया। अब यहाँ पर आप देखेंगे स्क्रीन पर lock लगा हुआ है लेकिन नोटिफिकेशन बार ओपन नहीं हो रहा है। पहले आपको ये सेटिंग करना है। इसके बाद दूसरी सेटिंग आपको क्या करना है, आपको एक ऐप डाउनलोड करना होगा। ऐप का डाउनलोड लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहां से आपको ऐप को डाउनलोड कर लेना है। बिना ऐप के आप incoming call पर lock नहीं लगा सकते। तो यहां पर ऐप को ओपन करने के बाद परमिशन को अलाउ करना है। परमिशन को अलाउ करने के बाद इस तरह से पेज दिखाई देगा। अब यहां पर आप देखेंगे स्टेप वन, यहां पर आपको दो परमिशन देना है। तो यहां पर क्लिक किया मैंने, ओके पर क्लिक किया और यहां पर हम परमिशन अलाउ कर देते हैं। ऐप को ढूंढना है, यहां से ओपन करना है और परमिशन को अलाउ करना है। बैक आना है, दूसरी वाली सेटिंग है यहां पर, इस पर भी क्लिक करके परमिशन को अलाउ कर देना है। स्टेप वन कंप्लीट हो गया। अब step two, set lock type, यहां पर आपको क्लिक करना है। आप incoming call पर पिन lock लगाना चाहते हैं या पैटर्न, वो आपको यहाँ पर सेट करना है। और इसके बाद यहाँ पर स्टेप थ्री, इस पर क्लिक करके आपको अपना lock यहाँ पर सेट कर देना है। नेक्स्ट एक बार फिर से कंफर्म करना है, कंफर्म, कंफर्म हो गया। इसके बाद यहाँ पर स्टेप फोर एनेबल lock, इस पर आपको टिक कर देना है। इतनी सारी सेटिंग करने के बाद आपको यहाँ से बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आपको एक बात का ध्यान रखना है, आपको रिसेंट ऐप से इस ऐप को क्लोज नहीं करना है जो ऐप हमने डाउनलोड किया है, ठीक है। ऐप को आपको रिसेंट ऐप में रहने देना है। अब इसके बाद यहाँ पर मैं आपको लाइव दिखाता हूँ। आप देखेंगे यहाँ पर स्क्रीन पर lock लगा हुआ है, स्क्रीन को मैंने ऑफ कर दिया। अब मान लीजिए आप सो रहे हैं या फिर आप अपना कुछ काम में बिजी है, आपका मोबाइल चार्ज पर लगा हुआ है, कुछ इस तरह से आपको किसी का भी incoming call आता है तो आप देख लीजिए यहाँ पर incoming call पर lock लग जाएगा और कोई भी बंदा आपकी incoming call को रिसीव नहीं कर पाएगा। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं नोटिफिकेशन पैनल भी ओपन नहीं हो रहा है यहाँ पर, और आप देखेंगे यहाँ पर कोई भी बंदा call को रिसीव नहीं कर पाएगा, सिर्फ आप ही रिसीव कर पाएंगे, दूसरा बंदा रिसीव नहीं कर पाएगा। यहाँ पर हम इसे अनलॉक करते हैं, आप देखेंगे यहाँ पर अब यहाँ पर incoming call यहाँ पर अनलॉक हो जाएगा और यहाँ पर हम call को रिसीव कर पाएंगे। यहाँ पर मैं आपको दोबारा से दिखा देता हूँ। यहाँ पर मैं पहले मोबाइल को साइलेंट से हटा देता हूँ ताकि यहाँ पर रिंगटोन भी बजे। अब यहाँ पर हम call को डायल करते हैं। अब यहाँ पर आप देख लीजिए call डायल किया मैंने, आप देखेंगे incoming call आ गया लेकिन lock लगा हुआ है, कोई भी बंदा call को रिसीव नहीं कर सकता आपके सिवा। तो अगर दोस्तों आपको video अच्छा लगा है तो चैनल को Subscribe करना, वीडियो को लाइक कर देना, शेयर भी कर देना।